नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। शब्दों की जादूगरी से प्रभावित करने वाले Devkinandan Khatri का आज है जन्मदिन। दूसरी बार Patna Ranchi Vande Bharat express train trial run के लिए हुआ रवाना। कुलपतियों संघ बैठक में शिक्षा मंत्री ने दिया यह निर्देश। श्रावणी मेले को लेकर तैयारियां जोरों शोरों से। ODI World Cup में दो स्थानों को बदलने की मांग कर रहा Pakistan. इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। चार साल के CBCS आधारित graduation course पर राज्यपाल आर्लेकर ने कहा ये। बीते दिन शनिवार को एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा चार साल के स्नातक कोर्स को राज्य के छात्रों के हित में बताया गया है। उन्होंने कहा कि छात्र मात्र स्नातक की डिग्री हासिल करने के लिए तीन वर्षों तक अपनी पढ़ाई कर सकते हैं, लेकिन वैसे छात्र जो उच्च शिक्षा के लिए विदेश में पढ़ाई करना चाहते हैं या फिर अन्य विश्वविद्यालय जहां उच्चतर शिक्षा के लिए स्नातक स्तर पर चार साल की शिक्षा आवश्यक होनी चाहिए, वहां प्रवेश पाने के लिए अपनी इच्छा अनुसार अपना स्नातक चार साल के लिए छात्र चुन सकते हैं। उन्होंने कहा कि आज के समय में पूरे देश में सेमेस्टर सिस्टम लागू है और साथ ही पटना विश्वविद्यालय में भी यह सिस्टम लागू है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन दिनों चार वर्षीय स्नातक कोर्स को लेकर Bihar सरकार और राजभवन के बीच असमंजस की स्थिति बनी हुई है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा राजभवन से इस पर पुनर्विचार करने की अपील भी की गई है। शब्दों की जादूगरी से प्रभावित करने वाले Devkinandan Khatri का आज है जन्मदिन। आज बाबू Devkinandan Khatri का जन्मदिन है। बता दें कि आज ही के दिन 1861 में Bihar के समस्तीपुर में उनका जन्म हुआ था। बाबू Devkinandan Khatri हिंदी के प्रथम तिलस्मी लेखक थे। उन्होंने चंद्रकांता, चंद्रकांता संतति, काजल की कोठरी, नरेंद्र मोहिनी, कुसुम कुमारी, वीरेंद्र वीर, गुप्त गोदना, कटोरा भड़, भूतनाथ जैसी रचनाएं की। मालूम हो कि हिंदी भाषा के प्रचार प्रसार में उनके उपन्यास चंद्रकांता का बहुत बड़ा योगदान रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Devkinandan Khatri का अंतिम उपन्यास भूतनाथ था, जिसे उनके बेटे दुर्गा प्रसाद खत्री ने पूरा किया था। Devkinandan Khatri ने काशी में एक प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना भी की थी और साथ ही उन्होंने सुदर्शन नामक हिंदी मासिक पत्र की भी शुरुआत की थी। तिलिस्मी अय्यार और अय्यारी जैसे शब्दों को हिंदी भाषियों के बीच लोकप्रिय बनाने में बापू Devkinandan Khatri का ही योगदान है। दूसरी बार Patna Ranchi Vande Bharat express train trial run के लिए हुआ रवाना। बीते 12 जून को Patna Ranchi Vande Bharat express train का trial run पूरा किया गया था, जिसमें कई गड़बड़ियां पाई गई थी। इसी को देखते हुए एक बार फिर से इस ट्रेन का ट्रायल कराने का फैसला लिया गया। बता दें कि आज एक बार फिर से Patna Ranchi Vande Bharat express train अपने दूसरे trial run के लिए पटना से सुबह सात बजे हटिया के लिए रवाना की गई। इस दौरान ट्रेन पटना से हटिया के बीच जहानाबाद, गया, कोडरमा, हजारीबाग, बड़काकाना, मेसरा व रांची स्टेशन पर रुकेगी। बता दें कि वापसी में यह ट्रेन तीन पचपन बजे हटिया से पटना जंक्शन के लिए प्रस्थान करेगी और दस दस बजे पटना जंक्शन पहुंच जाएगी। पूर्व मध्य रेल के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Vande bharat train का उद्घाटन रांची स्टेशन पर किया जाएगा।
PM Modi ने Mann Ki Baat में टीबी मुक्त भारत बनाने को लेकर कहा ये आज यानी रविवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अपने Mann Ki Baat के 102वें संस्करण में सभी को संबोधित करते हुए कहा गया कि आमतौर पर Mann Ki Baat हर महीने के आखिरी रविवार को आयोजित की जाती है, लेकिन इस बार यह एक हफ्ते पहले ही हो रहा, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि मैं अगले हफ्ते अमेरिका में रहूंगा और वहां कार्यक्रम काफी व्यस्त होने वाला है, इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप लोगों से पहले ही बात कर लूं। इस दौरान उन्होंने वर्ष 2025 तक भारत को टीबी मुक्त बनाने को लेकर कहा कि यह भारत का लक्ष्य है। उन्होंने कहा कि एक समय था जब टीबी का पता चलने के बाद परिवार के लोग ही दूर हो जाते थे, लेकिन यह आज का समय है जब टीबी के मरीज को परिवार का सदस्य बनाकर उनकी मदद की जा रही है। इसके साथ ही इस दौरान उन्होंने बिपरजॉय चक्रवात से निपटने के लिए कच्छ के लोगों को भी याद किया। Bihar में भीषण गर्मी के बीच इन जिलों में सभी स्कूल बंद। Bihar में लोगों को गर्मी से बुरा हाल है। मानसून के आगमन के बावजूद भी लोगों को गर्मी से राहत नहीं मिल रही। इसी को देखते हुए Bihar के कई जिलों में सभी स्कूलों को बंद करने का निर्णय लिया गया है, जिसमें गया जिले में भीषण गर्मी व heat wave के प्रकोप को देखते हुए जिले के सभी सरकारी व गैर सरकारी स्कूलें सभी शैक्षणिक संस्थानों को चौबीस जून तक स्थगित करने का निर्णय लिया गया है। वहीं इसके अलावा मुजफ्फरपुर में प्री स्कूल, आंगनबाड़ी सहित बारहवीं कक्षा तक के सरकारी व निजी स्कूलों को भी चौबीस जून तक बंद करने का निर्णय लिया गया। इसके अलावा बेगूसराय और समस्तीपुर के भी सभी स्कूलों को 24 जून तक बंद करने का निर्णय लिया गया है। वहीं औरंगाबाद में आठवीं कक्षा तक के स्कूलों को 24 जून तक बंद किया गया है और नौवीं व इससे ऊपर वर्ग के बच्चों की क्लास सुबह साढ़े नौ बजे तक आयोजित करवाई जा रही है। Jaya Kishori आ रही Bihar की राजधानी। कुछ दिनों पहले ही Bihar की राजधानी पटना के नौबतपुर में अपने हनुमंत कथा की पाठ के लिए बागेश्वर धाम के बाबा धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का आगमन हुआ था। वहीं अब Jaya Kishori भी अपनी कथा को लेकर Bihar आने वाली हैं। बता दें कि Jaya Kishori Bihar की राजधानी पटना 16 जुलाई 2023 को आने वाली है। मालूम हो कि उनके आगमन को लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई है। वहीं मिली जानकारी के अनुसार फिलहाल उनका कार्यक्रम एक दिन के लिए है, जो कि गांधी मैदान के बापू सभागार में आयोजित किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस कार्यक्रम में शामिल होने के इच्छुक लोगों के लिए टिकट भी रखा गया है, जिसकी कीमत की शुरुआत छह सौ रुपए से हो रही है, जो कि दस हजार रुपए तक रहेगी। वहीं इस कार्यक्रम में वीवीआईपी और वीआईपी गेस्ट के लिए अलग व्यवस्था की गई है। श्रावणी मेले को लेकर तैयारियां जोरों शोरों से। Bihar के भागलपुर में लगने वाले विश्व प्रसिद्ध मेले की तैयारियां जोरों शोरों से चल रही है। बता दें कि कच्चा कांवड़िया पथ पर सभी विभाग की ओर से तैयारियां की जा रही है। मालूम हो कि कांवड़िया पथ पर शौचालय, धर्मशाला, बिजली, पानी और बालू बिछाने का कार्य किया जा रहा है। वहीं दुकान लगाने को लेकर दुकानदार के द्वारा भी अपनी तैयारियां शुरू कर दी गई है। इसके साथ ही गंगा घाट पर सुरक्षित स्नान को लेकर बांस से बैरिकेडिंग का भी कार्य शुरू कर दिया गया है। घाट का समतलीकरण पर कांवड़ियों की सुविधा को लेकर तैयारी की जा रही है। पंडाल व मंच बनाने के लिए भी लगातार सामान से भरा ट्रक नमामि गंगे घाट पहुंच रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस सभी कार्य को पूरा करने का डेडलाइन 25 जून तक निर्धारित किया गया है।
इस दिन Bihar आएगा Manish kashyup. तमिलनाडु की मदुरई सेंट्रल जेल में बंद Manish kashyup को रंगदारी और मारपीट के पुराने केस में बेतिया कोर्ट के सामने पेश होने के लिए 27 जून को Bihar लाया जाएगा। बता दें कि न्यायालय की ओर से सुनवाई के लिए Manish kashyup को सशरीर हाजिर होने का आदेश दिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मामले को लेकर 12 जून को सुनवाई होनी थी। District prosecution officer Umesh Kumar Vishwas के द्वारा कहा गया कि Manish kashyup के खिलाफ मझौलिया थाने में दर्ज मामले में सत्ताईस जून को सुनवाई होने वाली है। ऐसे में फिलहाल Manish kashyup को बेतिया लाने की प्रक्रिया चल रही है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार वर्ष 2020 में Manish kashyup पर बीजेपी नेता उमाकांत सिंह के साथ मारपीट करने और रंगदारी मांगने का आरोप लगाया गया था। राजधानी में पूर्वी क्षेत्रीय परिषद के स्थायी समिति की हुई बैठक। बीते दिन Bihar की राजधानी पटना के संवाद चार देश रत्न मार्ग में Bihar के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी की अध्यक्षता में पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की स्थायी समिति की तेरहवीं बैठक आयोजित की गई, जिसमें Bihar, बंगाल, झारखंड और उड़ीसा के केंद्रीय मंत्रालयों और अन्य वरिष्ठ अधिकारियों सहित कुल सत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया। इस दौरान उड़ीसा, पश्चिम बंगाल एवं Bihar राज्य द्वारा प्रयुक्त गुड प्रैक्टिस से संबंधित तीन बिंदुओं पर चर्चा की गई। इसके साथ इस बैठक में कई विवादास्पद मामलों को सुलझाया गया और उन्हें एजेंडा से हटाने का निर्णय लिया गया और साथ ही अनेक अनसुलझे मुद्दों को निकट भविष्य में होने वाले पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक के समक्ष चर्चा हेतु रखने का निर्णय लिया गया। राज्य सरकार की ओर से गुड प्रैक्टिस के अंतर्गत प्रस्तुत स्मार्ट प्रीपेड मीटर संबंधी प्रस्तुतिकरण को पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक हेतु चयनित किया गया है। बता दें कि इस बैठक में सत्रह दिसंबर 2022 को कोलकाता, पश्चिम बंगाल में संपन्न पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की पच्चीसवीं बैठक में लिए गए निर्णयों पर पूर्वी क्षेत्रीय परिषद के विचार किया गया, जिसमें सोलह बिंदु पिछले बैठक के लिए गए थे, जबकि उनतीस अन्य बिंदु सदस्य राज्य सरकारों और विभिन्न केंद्रीय मंत्रालयों द्वारा प्रायोजित थे। Bihar में लू से पंद्रह से ज्यादा लोगों की हुई मौत। Bihar में लोगों को प्रचंड गर्मी की मार झेलनी पड़ रही है। मौसम विभाग की ओर से अब दिन के बाद रात में भी लू चलने की संभावना जताई गई है। ऐसे में इस भीषण गर्मी के बीच Bihar में पंद्रह से अधिक लोगों ने अपनी जान भी गंवा दी है, जिनमें गया में पांच, बांका में चार, अरवल में तीन और औरंगाबाद, रोहतास व नवादा में दो दो लोगों की जान चली गई है। वहीं Bihar की राजधानी पटना समेत कई जिलों में गर्मी की वजह से बिगड़े तबियत वाले मरीजों की संख्या में भी वृद्धि आई है। लेकिन अब इन सब के बीच आपदा विभाग की ओर से इस मामले को गंभीरता से लेते हुए लू से हो रही मौत को लेकर जिलों से रिपोर्ट मांगा गया है और इसके साथ ही लोगों से अपील की गई है कि वह घर में ही रहें। कुलपतियों संघ बैठक में शिक्षा मंत्री ने दिया यह निर्देश। बीते दिन Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा राज्य के सभी विश्वविद्यालयों के कुलपति, कुलसचिव व सभी अंगीभूत महाविद्यालय के प्राचार्य के साथ बैठक की गई, जिसमें उन्होंने सभी को निर्देश देते हुए कहा कि वे सभी तीन महीने में तमाम लंबित परीक्षाओं को लेकर उससे संबंधित रिपोर्ट विभाग को सौंपे। इसके साथ ही उन्होंने विश्वविद्यालयों में रिक्त पदों पर बहाली करने का आश्वासन भी दिया और इसकी प्रक्रिया शुरू करने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि कोर्स के डिजाइन में बदलाव करने के लिए हमें कई तरह की चीजों की जरूरत पड़ेगी और उसके लिए अधिक धनराशि की भी जरूरत होगी, लेकिन वर्तमान में सरकार के बजट का लगभग एक चौथाई शिक्षा पर खर्च हो रहा है, इसलिए बजट में तुरंत किसी प्रकार की वृद्धि करना संभव नहीं है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह बैठक दशरथ मांझी समिति सभागार में आयोजित की गई थी।
Samrat Chaudhary का सीएम नीतीश पर तीखा हमला। आगामी तेईस जून को Bihar की राजधानी पटना में होने वाले विपक्षी दलों की बड़ी बैठक को लेकर राजनीतिक गलियारों में लगातार बयानबाजी जारी है। इसी कड़ी में बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष Samrat Chaudhary के द्वारा तंज कसते हुए कहा गया कि विपक्षी के जितने भी दल है सभी के नेता प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे हैं। वे इसमें तीन तीन महीने के कार्यकाल वाला प्रधानमंत्री बनना चाह रहे हैं, लेकिन नीतीश का तीन महीने का पीएम बनने का भी सपना टूट गया। 2024 में देश की जनता एक बार फिर से नरेंद्र मोदी को भारत का प्रधानमंत्री बनाएगी। राहुल गांधी ने जब तक यह नहीं सुना कि नीतीश कुमार प्रधानमंत्री के उम्मीदवार नहीं है, तब तक वह Bihar आने के लिए तैयार नहीं थे। नीतीश कुमार एनडीए इसलिए छोड़ गए थे क्योंकि उन्हें पीएम बनने का सपना दिखाया गया था, लेकिन अब उनके सपनों को भी तोड़ दिया गया है। Bihar में 40 लाख सदस्य बनाएगी RLJD. बीते दिन पूर्व केंद्रीय मंत्री उपेंद्र कुशवाहा की राष्ट्रीय लोक जनता दल पार्टी के तरफ से रालोजद Bihar प्रदेश अध्यक्ष व पूर्व विधायक रमेश सिंह कुशवाहा की अध्यक्षता में एक बैठक आयोजित की गई, जिसमें राष्ट्रीय लोक जनता दल Bihar के जिला अध्यक्ष व जिला संगठन प्रभारियों ने हिस्सा लिया। बता दें कि इस बैठक में कई अहम मुद्दों पर निर्णय लिया गया। रालोजद के प्रदेश प्रवक्ता रामपुकार सिन्हा के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बैठक में मुख्य रूप से प्रदेश अध्यक्ष रमेश सिंह कुशवाहा के द्वारा सभी जिला अध्यक्षों को अपने अपने जिलों में पार्टी की सदस्यता अभियान को युद्ध स्तर पर चलाते हुए पूरे Bihar में 40 लाख सदस्य बनाने का लक्ष्य रखा गया है। इसके साथ ही Bihar के सभी जिलों में पार्टी जिला कार्यकर्ता सम्मेलन जुलाई के प्रथम सप्ताह से शुरू कर रही है, जिसमें 5 जुलाई को मुजफ्फरपुर, 6 जुलाई को मधुबनी, 7 जुलाई को सीतामढ़ी, 8 जुलाई को पूर्वी चंपारण और 9 जुलाई को पश्चिमी चंपारण में की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बैठक का संचालन प्रदेश महासचिव सुभाष सिंह चंद्रवंशी के द्वारा किया गया था। ओडीआई वर्ल्ड कप में दो स्थानों को बदलने की मांग कर रहा पाकिस्तान। अक्टूबर नवंबर में होने वाले वर्ल्ड कप के मैचों को लेकर पाकिस्तान की ओर से इच्छा जाहिर करते हुए कहा गया है कि अफगानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मैच के लिए स्टेडियम को बदल दिया जाए। बता दें कि प्रस्तावित कार्यक्रम के अनुसार पाकिस्तान को चेन्नई के एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में अफगानिस्तान और बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में ऑस्ट्रेलिया का सामना करना है। ऐसे में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की ओर से अफगानिस्तान के बजाय चेन्नई में ऑस्ट्रेलिया का सामना करने की इच्छा जताई गई है। पाकिस्तान का कहना है कि चेन्नई के पिच अक्सर स्पिनरों के पक्ष में रहती है, जो अफगानिस्तान के खिलाफ टीम के लिए एक चुनौती हो सकती है, क्योंकि अफगानिस्तान के पास बेहतरीन स्पिन आक्रमण है। ऐसे में पाकिस्तान के द्वारा अनुरोध किया गया है कि ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान के खिलाफ उनके मैच क्रमशः चेन्नई और बेंगलुरु में स्थानांतरित कर दिया जाए। जानिए आज Bihar में क्या है petrol डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को petrol डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज petrol एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में petrol एक सौ आठ दशमलव शून्य पाँच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात सात रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में petrol की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव पाँच शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में petrol की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में petrol की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपये और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपये प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में petrol का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां petrol एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपये प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो तीन रुपये प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मनु कुमार, अनवर करीम खान, नौशद अंसारी, राजकिशोर महतो, मोहम्मद असलम, मोहम्मद शकील हुसैन, सचिन कुमार, अभय, सदुल्लाह पलवी, खुशबू कुमारी, कन्हैया कुमार, कुमार कौशल सिंह, राजकिशोर, रविशंकर, उमेश ऋषिदेव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप इस भीषण गर्मी में अपना जीवन कैसे व्यतीत कर रहे हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।